Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो हम लोग क्या डिस्कस करेंगे? आज की इस वीडियो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि कौन से वो तीन कंपोनेंट्स हैं जो population change उससे होता है। ठीक है, तो जनसंख्या परिवर्तन के तीन घटक कौन से हैं ये आपको यहाँ पे बताने हैं। तो सिंपल सी बात है, कहीं भी क्षेत्र, किसी भी क्षेत्र की बात कर लो, geography के एरिया की बात कर लो, उसका जो पॉपुलेशन है वो तीन कंपोनेंट से change होता है। एक तो हमारी बर्थ, दूसरी हमारी डेथ और तीसरी हमारी माइग्रेशन। ठीक है, तो तीन हमारी फैक्टर्स हैं जिससे population change होती है। बर्थ से हमारी पॉपुलेशन बढ़ती है, वहाँ पे बर्थ जितने ज़्यादा होंगे पॉपुलेशन उस रीजन का बढ़ेगा। यदि डेथ होते हैं तो पॉपुलेशन हमारी कम होते हैं, डिक्रीज करते हैं। और यदि माइग्रेशन होते हैं, माइग्रेशन में भी दो माइग्रेशन, दो टाइप के माइग्रेशन। यदि इन माइग्रेशन होती है, यहाँ पे लोग आके बसते हैं तो पॉपुलेशन बढ़ेगी। यदि आउट माइग्रेशन होंगी, यहाँ से लोग पलायन करेंगे तो पॉपुलेशन कम होंगी। तो तीनों फैक्टर्स हमारा population change के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब इसको थोड़ा सा और डिटेल देख लेते हैं। बर्थ कंपोनेंट यानी बर्थ को मेजर करने के लिए हम क्रूड बर्थ रेट CBR का यूज करते हैं। इसको एक्सप्रेस ऐसे करते हैं कि नंबर ऑफ जो चिल्ड्रेन है वो अलाइव हमारे बर्थ हुए हैं पर थाउजेंड पॉपुलेशन में, और यहाँ पे ऐसे इसको कैलकुलेट करेंगे कि children born alive during the year और मिडिल ऑफ the year की जो पॉपुलेशन है उसको डिवाइड करेंगे और 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी क्रूड जो हमारी बर्थ रेट है वो हमारी निकल के आएंगी। 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग बात करें तो इंडिया का जो क्रूड बर्थ रेट था वो 21.8 था, यानी कि 1000 पॉपुलेशन जो है उसमें से 21.8 लोग हर साल बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो हमारी क्रूड बर्थ रेट हो गया। ओवरऑल इंडिया की बात कर रहे हैं। अब डेथ कंपोनेंट की बात करेंगे तो डेथ को हम क्रूड डेथ रेट में हम एक्सप्रेस करते हैं। इसके लिए भी सेम फार्मूला है, number of death during the year और मिड ईयर की जो पॉपुलेशन है उसे डिवाइड करेंगे और 1000 जो रिजल्ट आएगा उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे क्रूड डेथ रेट निकल जाएंगे। मोर्टालिटी हमारी level of socio economic development पे भी डिपेंड करते हैं। जहाँ पे हाई सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट होते हैं वहाँ पे मोर्टालिटी रेट कम होती है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज़्यादा होती है। 2011 की सेंसस के अकॉर्डिंग बात करें तो क्रूड हमारी बर्थ रेट जो इंडिया का था वो 7.2 था, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में हमारा क्या था, 25 था। तो 25 से डिक्रीज हो गया, 7.2 हो गया। इसका मतलब ये भी है कि इंडिया में हमारी सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हमारी अच्छी हुई है, इसकी वजह से मोर्टालिटी रेट हमारे घटे हैं। तो हमारी दूसरा कंपोनेंट थी डेथ कंपोनेंट पॉपुलेशन की चेंजेस का।
तीसरा हमारे माइग्रेशन है। माइग्रेशन से हमारी पॉपुलेशन डिक्रीज भी कर सकती है, हमारी इंक्रीज भी कर सकती है। यदि किसी भी रीजन से हमारी आउट माइग्रेशन हो रही है, लोग वहाँ से बाहर जा रहे हैं तो पॉपुलेशन घटेगी। यदि आउट माइग्रेशन ज़्यादा है इन माइग्रेशन से, तो हमारी माइग्रेशन से हमारी पॉपुलेशन कम हो रही है। यदि इन माइग्रेशन ज़्यादा है आउट माइग्रेशन से, तो पॉपुलेशन बढ़ रही है। अक्सर आप देखोगे अमेरिका या यूरोपियन जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे इन माइग्रेशन ज़्यादा है, पॉपुलेशन हमारी माइग्रेशन से बढ़ते हैं एज कंपेयर टू आपको ऑस्ट्रेलिया, सीरिया, पाकिस्तान, यहाँ पे माइग्रेशन से पॉपुलेशन हमारी घटती है ना कि बढ़ती है। तो ये हमारे तीन मेजर कंपोनेंट्स थे population change का। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope यहाँ पे जो डिस्कस किए हैं आपको पसंद आए होंगे। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.